नमस्कार, मैं हो ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जर्खन के दिन भर की खबर जानते हैं पारा सिक्षक आगलन परिक्षा के लिए 15 दिसंबर तक बढ़ सकती है तिथी, बड़ी संध्या में पारा सिक्षकों के परण पत्रों का सत्यापन नहीं होने तथा जाती परण पत्र नहीं बनने से आगलन परिक्षा में सामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन में परिसानी ह रही है जार्खन राजे प्रसिक्षित सहायक अध्यापक संग के एक प्रतिनीधी मंदन ने गुरुवार को सिक्षा मंत्री जगनात महतों से मिल कर इस ओर ध्यान आक्रिष्ट कराते हुए 15 दिसंबर तक आवेधन कितिती बढ़ाने की बांकी है मंत्री ने राजे परियोईना निदे से कियन कुमारी पासी से बिमर्ष के बाद इसका अस्वासन पराशिक्षको को दिया है अभी तक लगभग 22,000 पराशिक्षको के पन पत्रों का ही सत्यापन हो पाया है बतादे मंत्री जगनात महतों ने आकलन परिचा के मोडल प्रश्न पत्र एवम सी लेबस सिग्र जारी करने परिच्षा के अंक समय एवम सुल्क पर फिर से बिचार करने का अस्वासन दिया बताया की पराशिक्षको की वार्शिक बिरिधी जनवरी 23 से लागू की जाएगी धनबाद में बजरंग बली की मूर्ती तोड़ी आरोपित गिरफतार गोबिंद पूर्थाना छेतर की जम डिहा पंचायत अंतरगत खुबरी टाल सीव मंदीर में इस्थीत हरुमान जी की परतिमा को धरमें बिश्यस के युवक ने सुक्रवार की सुब़ छति गरस्त कर दिया घाटना के बाद इलाके में इस्थीति तनापून है सुब़ करीब 9.45 बज़े युवक ने मूर्ती छति गरस्त कर दी है इधर घाटना से आक रोशित ग्रामिनों ने आरोपित को पकल कर बंधक बना लिया और जाज स्री राम के नारे लगाने लगे मामले के सुचना मिलने पर ग्रामिन एस पी रिस्मा रमेशन, डी एस पी अमर कुमार पांडे, गोविंद पुर के थाना पर भारी इंस्पेक्टर उमेश परचाज सिंग, वीडियो संतेश कुमार, सियो, राम जी वर्मा और दल बल के साथ घटना स्थल पर पहुंची और के बाद इस्तिती को काभूम किया, ग्रामिनों ने नावा टार के रहने वाले अरो कि इमत्याज अंसारी पीता मुस्लिम अंसारी को बंधक पुलिस के हवाले कर दिया, जारखन के बाल सुधार गिरिह में केर टेकर पर हमला कर उसे गंभी रूप से घायल कर दिया गया है मामला कोडार्मा जीला के तिले ये थना चेतर का है थना चेतर के नियो कोलोनी वाड संख्या सोलों में बाल गिरी कोडार्मा का संचारन किया जाता है यहां किट्स फैली सिटी के रूप में रह रही यूती ने बालगिरी की केर टेकर अंजली देवी के सीर पर हमला कर दिया बता जाता है कि सुक्रवार को सुबा सुबा अंजली देवी के सीर पर उस 25 वर सिय यूती ने कई बार हमला किया अंजनी देवी लहुआ लुहान हो गई जो वह साड़ी के सहरे बाल करनी से कूद कर फरार हो गई सुबह साथ बज़े जब बाल कीरी के करमचारियों किसकी सुचना मिली तो अंजनी देवी को अस्पताल में भरती कराया गया कोडारमा सदर अस्पताल में डॉक्टर उनका इलाज कर रहे हैं पहली बार सुबरोतो कप जितने पर रांची में स्वागत खेल के मैदान में जहरखन के खिलारी अपना परचम लहरा रहे हैं राज बनने के बाद ऐसा पहली बार हुआ है कि स्कूल की बालिका टीम ने सुबरोतो कप राष्ट्रिये फूटबोल परत्योगता जिता है दिल्ली में आवेजित फाइनल मैच में मन्नीपूर को हरा कर जब जहरखन की बेटिया रांची रेल्वेस्टेशन पर पहुँची तो उनका जोरदार स्वागत किया गया खिलारीों के चेहरे पर आत्म विश्वास और भविस से में और बढ़ा करने की चमक दिखी बतादे जहरखन की टीम ने वेश्ट स्कूल जूनियर गर्ल अंडर 17 विनर जूनियर गर्ल अंडर 17 और वेश्ट गोल कीपर के लिए मिले चेक के साथ अपनी तस्पीरे खिचवाई दरसल पिछले दिनों दिल्ली में सुवर्यों तो कप राष्ट्रिय फोटवर्ड पर त्युकता हुई थी इसमें गुमला के संद पायट्रिक हाई स्कूल की बाइल का टीम फाइलन में पहुची थी मकान किराये पर लेने के नाम पर खाते से उड़ा लिए 4 लाख रुपए अपराद अनुसंधान विभाग की साइबर अपराद थाने के पूलिश ने मकान किराये पर लेने के लिए रुपए की साइबर ठागी के मामले में नई दिल्ली के दो साइबर अपरादियों गिरफतार किया है। ठागी के पीद असोक कुमार यादव है जो रांची के सदर ठाना छेतर में रिम्स के सम्मिप्राते हैं। उन्होंने इसी वर 27 जून को रांची इस्थी साइबर अपराद ठाने में प्रत्मी की दर्च कराई थी। अगले वर्स मार्च माह में अयोजित होगी। बता दे दोनों टर्म की परिक्षाओं में इस बार बहु बेकल्पिक प्रस्णों के अलावा अति लगू उतरिये लगू उतरिये और दिर्ग उतरिये प्रस्ण पूछे जाएंगे। दोनों परिक्षाओं में परिछार्थियों को बहु बेकल्पी प्रस्णों के लिए OMR सीट तथा सेस प्रस्णों के लिए उतर पुष्ति का उपलब्त कराई जाएगी। आर एसेस की सभी सखाओं में मनाया जाएगा विजये दस्मी उत्सव। दस्मी उत्सव के साथ ही अस्थापना दिवस्तमारों भी सखाओं पर एक साथ मनाया जाता है। बतादे इस बार संग अपनी अस्थापना की संतानवी वर्सगाठ मनायेगा। इसका मुख्य कारकराम संग मुख्याले नागपूर में होता है। सर संग चालक अस्त्र सस्र पूजन के साथ ही स्वयम सेको को समोधित करते हैं। नितिस कुमार का अगला टारगेट जारखन बिहार में राजद और कांग्रेस के साथ गटबंधन कर जद्यू की सरकार चला रही है। इस नए समीकरन को जद्यू जारखन में भी आगे बढ़ाने में लगा है। जद्यू को वरिष्ट नेता भी इस मोहिम में लगाए गए हैं। सामिल होने से परदेश में उनका जनाधार बढ़ेगा। की महिला परित्यक्त और दिव्यंग महिलाओं को 90% अनुदान पर दो दुधारू गाया भाइस दिया जाएगा। लोहरदग्गा में पिस्टल के साथ अपराधी गिरफतारू लोहरदग्गा पूलिस ने एक बार फिर बड़ी सफलता हासिल किया है। इसके पास एक पिस्टल और कार्टूत बरामत किया गया है। चात्रा को सनेटरी पैड नहीं देने के मामल में उपायुक्त से रिपोर्ट। लेकिन कथित तोर पर सिक्छक इफसिता साहु ने बच्चे को सनेटरी नेफकिंग परदान करने से इनकार कर दिया। जब तक कि बच्चे द्वारा सूलक का भुगता नहीं किया जाता। दुरगा पुजा को लेकर जारखन में 11,000 अतिरिक्त पूलिस बल। पुलिस मुख्याले ने 24 जीलों में सुराक्षा बेवस्था को लेकर त्यारी पूरी कर लिए है। पुलिस मुख्याले असर से 24 जीलों को करीबे 11,000 अतिरिक्त पूलिस परदान किये गए हैं। राच जीलों के 24 जीलों में कूल 586 लाठी बल वह 475 होमगाड परदान किये गए। राची जीला में सबसे अधिक अतिरिक्त पूलिस परदान किये गए। यहां परलाठी बल और होमगाड के अलावा दो कॉमपनी R.A.P., एक टीम टीर गयस, एक टीम B.D.S. परदान किया गया। इसके अलावा हजारी बाग्यम सेथपूर्वा गिरीडी में भी एक एक कॉंपनी आर एपी एक टीम टियर गयस और एक टीम बीडियेस टीम परदान कर दिये गए हैं धन्यवाद यदि आप चनल पर नहीं होते चनल के सब्सक्राइब कर बाल कापेल एक अंद बाई साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ सेयर करना भूले साथ साथ आप हमें कोमेंट परस में अपना फिडिवेक अवस्त दे थैंक यू